दोस्तों अगर आपकी एड़ियाँ बार बार फट जाती हैं सर्दियों में, garmi में या फिर बरसात में, तो आप इस फॉर्मूले को, इस नुस्खे को एक बार इस्तेमाल करके देखिए। आपकी जितनी भी फटी हुई एड़ियाँ हैं वो तुरंत सही हो जाएंगी। मतलब दो दिन में ही आपको अंतर दिखाई दे जाएगा। आपको बाजार से कोई भी महंगी चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये जो मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ, ये चीज़ आप फ्री में, मतलब कुछ भी आपको नहीं चाहिए होगा, आप घर के किचन की चीज़ों से ही इस चीज़ को बना सकते हैं। तो इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है और कैसे इसको बनाना है, जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, लाइक शेयर करना ना भूलें। ये जो मैं आपको देसी नुस्खा बताने वाला हूँ, ये हमारा एक घरेलू नुस्खा है और इसको काफ़ी पुराने समय से हमारी दादी और नानी इस्तेमाल करती हुई आ रही हैं। मैं आपको बताता हूँ ये नुस्खा क्या है और इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के लिए हमारी सभी घरेलू चीज़ें हमारे घर में मिल जाती है। सबसे पहले दोस्तों आप ये देखिए, ये क्या है, ये है एक मोमबत्ती। मोमबत्ती हमारे घर में आसानी से हमें मिल जाती है। ये मोमबत्ती बहुत ही ज़्यादा अहम रोल अदा करती है जब भी आपकी एड़ियाँ फटती हैं। तो एड़ियाँ फटने में पुराने समय में हमारी दादी नानी इसका भी इस्तेमाल किया करती थी। अब इसके बाद दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये क्या है, ये है हमारा एक मोम। दोस्तों मोम ये हमें आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान पर मिल जाता है। अगर आप देसी नुस्खा बनाना चाहते हैं तो आप बाजार से ये वाला मोम लेके आ सकते हैं, बहुत ही सस्ता ही मिलता है, पाँच दस रुपए का आप लेके आ जाएंगे और काफ़ी आपका चल जाएगा। तो ये मोम आप ले आप लेके आ जाइए, काफ़ी पुराना मोम होता है और इसका काफ़ी इफेक्ट होता है आपके फटी हुई एड़ियों को सही करने का। तो चलिए अब मैं आपको इस नुस्खे को बनाना सिखाता हूँ और अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके जो फ्रेंड है जिनकी भी एड़ियाँ फटती हैं या फिर आपके कोई रिश्तेदार हैं, आप उनको भी ये शेयर कर सकते हैं ताकि वो इस घरेलू नुस्खे का फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस नुस्खे को बनाने का तरीका। तो दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले तो आप ये वाला मोम लेके आइए। अगर आपको ये ना मिले तब आप मोमबत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे वैक्स भी बोलते हैं। अब दोस्तों इस मोम को हमें घिसना भी होगा, तो घिसने के लिए हमने एक ग्रेटर लिया है जिसे कद्दूकस भी कहते हैं और इस पर हम इसे अच्छी तरीके से घिस लेंगे। ये देखिए इस प्रकार से हम घिसेंगे और नीचे से हमारा जो ये वैक्स है, ये जो हमारा मोम है वो यहाँ पर नीचे गिर जाएगा। ये देखिए इसी तरीके से हम इसको बनाएंगे। अब दोस्तों इसमें आपको कितना क्या सामान लेना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताता रहूँगा। सबसे पहले हम इसको लगभग एक चम्मच के करीब घिस लेते हैं। ये देखिए दोस्तों लगभग हमने एक चम्मच के करीब ये मोम घिस लिया है और ये मोम घिसने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें लेना होगा एक बर्तन। जैसे कि आपके पास कोई बघार लगाने का या फिर कोई भी छोटा बर्तन होता है उसमें हम इसको डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ हम इसमें एक ही चम्मच डाल रहे हैं और एक चम्मच हमने इसमें डाल दिया है। अब इसके बाद दोस्तों हमें जो दूसरी चीज़ चाहिए वो ये देखिए, वो है ये एलोवेरा जेल। दोस्तों एलोवेरा जेल भी हमारे घर में आसानी से मिल जाता है। ये एलोवेरा का पौधा हमारे घर में काफ़ी मात्रा में होते हैं, तो आप अपने पड़ोस में से भी लेकर आ सकते हैं। ये भी बहुत ही अहम रोल अदा करता है अगर आपकी एड़िया फट जाती है। चलिए इसको कैसे डालना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम बीच में कट लगाएंगे और इसका जो जेल होता है सिर्फ हम जेल का ही इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसको कट करेंगे और कट करने के बाद बीच का जो जेल होता है हम उसको ही सिर्फ इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए ऊपर की जो परत है इसको हमें इस प्रकार से हटा देना है। अब इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, बीच में इसमें इस तरीके से हल्का सा कट लगाएंगे और इस तरह से हम इसको हल्का हल्का कट करते रहेंगे। ये देखिए और इसके बाद हमारा जो जेल है ये निकल के आ जाएगा। तो हमें ये दोस्तों जेल कितना चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। हमें हमने जैसे कि एक चम्मच मोम लिया है तो एक ही चम्मच हमें एलोवेरा जेल लेना है। तो ये देखिए हमने एक चम्मच यहाँ से एलोवेरा जेल भी हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने करीब एक चम्मच हमने एलोवेरा जेल भी ले लिया है। इसको भी हम इसी में डाल देंगे, इसी फॉर्मूले में हम डाल देंगे, इसी हम नुस्खे में इसको डाल देंगे। अब इसके बाद दोस्तों हमें एक तीसरी चीज़ चाहिए होगी। तीसरी चीज़ दोस्तों हमें चाहिए इसमें सरसों का तेल। तो दोस्तों सरसों का तेल हमें कितना चाहिए? सरसों का तेल हमें चाहिए डेढ़ चम्मच। हमने दोनों चीज़ें एक ही चम्मच ली है, लेकिन हमने सरसों का तेल लिया है डेढ़ चम्मच। तो डेढ़ चम्मच हमने सरसों का तेल इसमें डाल दिया है। अब इसके बाद दोस्तों हमें जो यहाँ पर चौथी चीज चाहिए वो भी काफी इंपॉर्टेंट होती है। तो ये भी चीज हमें आसानी से मिल जाती है। दस रुपए का हमें आसानी से सरसों ये जो नारियल का तेल होता है ये मिल जाता है। ये हमारे पास नारियल का तेल। अब नारियल का तेल हम कैसे लेंगे? ये देखिए नारियल का तेल हम लेंगे सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच एक चम्मच ही। बाकी सब चीजें हमने एक एक चम्मच ही ली है। सिर्फ और सिर्फ हमने लिया है सरसों का तेल डेढ़ चम्मच। दोस्तों ये जो है हमने सरसों का तेल में और नारियल के तेल में इन सभी चीजों को मिक्स कर दिया है। अब दोस्तों हमें इसमें मोम ज्यादा नहीं डालना है। अगर हम इसमें ज्यादा मोम डालेंगे तो होगा क्या, ज्यादा मोम डालने की वजह से हमारा जो ये फॉर्मूला है, जो हमारा ये नुस्खा है, ये जम जाता है। इसलिए हमने मोम इसमें एक एक चम्मच ही लिया है और हमने सरसों का तेल ज़्यादा लिया है, क्योंकि दोस्तों सरसों का तेल कभी भी नहीं जमता है, ये आपको पता होगा। इसीलिए हमने सरसों का तेल थोड़ा ज़्यादा लिया है। अब इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, हम इसे धीमी आंच पर एक मिनट के लिए पकाएंगे और एक मिनट में पकाने एक मिनट पकाने के बाद फिर मैं आपको इसको लगाने का तरीका बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों हमने इसे बिल्कुल हल्की आंच पर रख दिया है और ये देखिए एक मिनट का समय हो चुका है। हमारा जितना भी इसमें मोम है वो अच्छी तरीके से इसमें पिघल चुका है, मेल्ट हो चुका है। ये देखिए सभी चीज़ें ये मेल्ट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे आंच पर से उतार लेंगे। ये देखिए हम इसे आंच पर से उतार लेते हैं क्योंकि हमारा काम हो चुका है। अब इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हमें इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है सभी चीज़ों को। ये देखिए हम अच्छे तरीके से इसको सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर हमें इसे इसी तरीके से चलाना होगा जिससे कि इसमें एलोवेरा और जो हमारा ऑयल वगैरह है, तेल है, सभी ये मिक्स हो जाए। थोड़ी देर हम इसी तरीके से चलाएंगे और इसके चलाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ पूरा इसको कंप्लीट करके। अभी देखिए दोस्तों हमने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था और ये जमना शुरू हो चुका है। अब आपको इसको जिस भी चीज़ में रखना है उसमें आप इसको लोट सकते हैं। ये देखिए हम इसमें इसको एक बर्तन में रख रहे हैं। अभी देखिए हम इसको किसी एक बर्तन में इस तरीके से रख देंगे और दोस्तों हमारा जो ये मिक्सचर है ये बनकर रेडी हो चुका है। ये हमारा देसी नुस्खा बनके तैयार हो चुका है। अब मैं आपको इसको लगाने का तरीका भी बताता हूँ, इसको आपको किस तरीके से लगाना है। अब दोस्तों मैं आपको इसको लगाने का तरीका बताता हूँ। इसको लगाने का दोस्तों तरीका क्या है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये जो चीज़ है हमें थोड़ी सी लेनी है, ये थोड़ी सी लेनी है। और इसके बाद सबसे पहले तो आपको नहा, जैसे कि आप नहाने के बाद बाहर आते हैं तो नहाने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा इसको लगा लीजिए जहाँ पर भी आपकी फटी हुई एड़ियाँ हैं। दोस्तों ये आप सुबह और शाम दोनों टाइम लगाइए। अगर सर्दियों के दिन है तो आपको सर्दियों में क्या करना है, इसको लगाने के बाद आपके जो सॉक्स होते हैं, जो मोजे होते हैं, उसको आपको पहन लेना है। गर्मियों में तो आप इसे पहन नहीं सकते हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा गर्मी चढ़ जाएगी दिमाग को, इसीलिए आप ऐसे ही लगा लीजिए। तो देखिए दोस्तों हमने इसको ज़्यादा मतलब हमने इसमें मोम इस्तेमाल नहीं किया है। अगर ज़्यादा मोम इस्तेमाल करते तो ये जम जाता। और ये देखिए बिल्कुल हमारी अच्छी तरीके से वैसलीन की तरह बन चुकी है, लेकिन जहाँ से आपका पैर ज़्यादा फटा हुआ है वहाँ से आप इसको ज़्यादा लगाइएगा। तो आप इसको एक बार ज़रूर इस्तेमाल करिए और मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको ये नुस्खा कैसा लगा और क्या आप इसके बारे में पहले से जानते थे या नहीं। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे YouTube channel recipe in Hindi five M को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली किसी नई video में। Thank you for watching.